नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं क्रोशिया की मदद से ये granny square जोड़ना सिखाऊंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये square मेरे ब्लू कलर के हैं, लेकिन इनको जोड़ने के लिए मैं पिंक कलर का धागा यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको इनका जोड़ दिखाना है तो आप अलग कलर का धागा ले लें, अगर नहीं दिखाना है तो आप सेम कलर का धागा ले लें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहले हम इस धागे की नोट लगा लेते हैं। नोट बनाने के लिए इस तरह से यूज़ करेंगे इसको। ये हमारी नोट बन के तैयार है। अब हमें इन्हें जोड़ने के लिए, ये हमारे दोनों के फ्रंट साइड है, तो हम इसको इस तरह से पलटेंगे। ये हमारी उल्टी साइड आ गई और इसको भी हम उल्टी साइड को इससे ऐसे कर लेंगे। ये जो हमारी सीधी साइड है दोनों की, वो ऊपर हो गई है और जो उल्टी साइड है वो दोनों के अंदर है और इसको हम इस तरह से पकड़ लेंगे। अब इनको जोड़ने के लिए ये जो हमारे दो पार्ट आ रहे हैं, इसमें भी दो आ रहे हैं और इसमें भी दो आ रहे हैं, तो हमें इसके एक पार्ट में बनाना है। एक पार्ट इसका लेना है अंदर का और एक पार्ट इसका अंदर का लेना है, इन दोनों में जोड़ना है। तो पहले हम ये नॉट बना के रखी है, इसको हम क्रोशिया पे ले लेंगे इस तरह से और इन दोनों के बीच में से हम ये धागा इस तरह से निकाल देंगे। दोनों square के बीच में होके धागे को रखेंगे और इसके अंदर वाले पार्ट में हम इस तरह से क्रोशिया डालेंगे और इसके भी हम इधर से नहीं डालेंगे, इसमें क्रोशिया हम इधर से ही डालेंगे एक पार्ट में, अंदर वाला पार्ट इसका और अंदर वाला पार्ट इसका। अब इस तरह से इन दोनों को हम पकड़ लेंगे। अब ये हमारे क्रोशिया के ऊपर तीन हो गए हैं, एक दो तीन, तीनों में से हम एक साथ निकाल देंगे, धागा घुमाएंगे और Slip stitch के साथ निकाल देंगे। अब हम अगले स्टिच का एक पार्ट लेंगे, इधर वाला छोड़ दिया है, इधर वाला पार्ट हमने ले लिया है। अब इसका भी नेक्स्ट स्टिच का एक पार्ट लिया है हमने और एक इधर वाला छोड़ दिया है। ये तीन हो गए, तीनों में से हम धागा घुमाएंगे और एक साथ निकाल देंगे Slip stitch के साथ। इसी तरह से अगले स्टिच को लेंगे, एक पार्ट लिया है हमने, इधर वाला छोड़ दिया है और इसको हम, ये दो पार्ट है, इनमें से एक लेंगे इस तरह से। अब ये तीन हो गए, तीनों में से हम एक साथ निकाल देंगे।
इसी तरह से हम हर स्टिच का एक पार्ट अंदर का लेते हुए क्रोशिया के ऊपर और फिर एक साथ Slip stitch के साथ हम जोड़ते हुए चलेंगे। इसी तरह से एक पार्ट लिया है, एक पार्ट इसका लिया है। ये बहुत आराम से इसी तरह से जुड़ता हुआ चला जाएगा। ये ये हमारा इस तरह से दिख रहा है बनके। एक पार्ट लेंगे हम स्टिच का अंदर का और इसका भी अंदर का, धागा घुमाएंगे और तीनों में से निकाल देंगे। ये हमारा इस तरह से एक चेन बन जाएगी। यहाँ तक जोड़ के बताती हूँ।
मैंने इसको सेम तरीके से यहाँ से यहाँ तक जोड़ दिया है Slip stitch के साथ। ये दोनों पार्ट हमारे जुड़ गए। उम्मीद करती हूँ कि आपकी समझ में आ गया होगा और आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर फिर भी कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकती हैं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.